हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sansCARi sumit। आज का वीडियो बहुत ज़रूरी होने वाला है, सीरियसली बहुत ज़रूरी होने वाला है। बहुत लोगों की मेरे पास यानी रिक्वेस्ट आई थी, उसके बाद मैंने सोचा चलो आज बनाते ही हैं ये वीडियो। और दूसरी चीज़ ये भी है कि अब जैसे एक साल हो चुका है ओन करे हुए, जैसे मुझे भी हो चुका है, बहुत लोगों को हो चुका है, ओनरशिप धीरे धीरे बढ़ रही है, तो कुछ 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 छुटपुट प्रॉब्लम्स आती हैं, उनको कैसे उन छोटी छोटी प्रॉब्लम्स को खुद से डील करना है वो चीज़ आपको इस वीडियो में बहुत अच्छे से समझ आ जाएगी। और जो मैं एक वो बता देता हूँ क्या क्या है इसके अंदर। मेनली आप ये देखिए, जो हमारे fuse बॉक्सेस हैं, fuse box दो हैं, उनको कैसे एक्सेस करना है और उनके बारे में क्या क्या इन्फॉर्मेशन है वो इसमें मैं दे दूंगा। पूरा map आपको कहाँ मिल जाएगा, सबसे बड़ी चीज़ है map गाड़ी में कहीं नहीं है, कहाँ आपको मिल जाएगा ये भी आपको बताऊंगा। इस वीडियो में बने रहो मेरे साथ और पूरा वीडियो देखना एंड तक, क्योंकि स्टार्टिंग से एंड तक पूरी इन्फॉर्मेशन ही होने वाली है इसमें। तो ये है अपनी गाड़ी। सबसे पहले चीज़ इसमें जो देखनी है वो है आपको कि कोई भी अगर प्रॉब्लम हो रही है, या फिर आप जस्ट प्रिकॉशनरी भी ये चीज़ समझ सकते हैं, अगर प्रॉब्लम हो रही है तो सबसे पहले आपको जो है अपना बैटरी का टर्मिनल निकालना है कुछ भी काम करने से पहले, नहीं तो आपको जस्ट समझना है। और बैटरी का टर्मिनल निकालना कैसे आपको पता ही है, यहाँ से बूट ओपन करना है, मैं नीचे से है और यहाँ से ये बूट ओपन करके निकाल देना है। अब वो चीज़ मैं आगे बताऊंगा इसके बाद, पहले ज़रा अंदर की बात करते हैं हम। अंदर की बात क्या है, तो जो इंटरनल जो हमारा fuse बॉक्स है, सारी एसेसरी के लिए कंप्लीट एसेसरी जो है अंदर की, जितने भी तरह के इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट हैं तमाम जो भी है वो सब अंदर से ही सब कुछ यहाँ से, यहाँ पर इसकी location है। इसको मैं निकालता हूँ यहाँ से, एक तरफ करता हूँ, हाँ, तो यहाँ पर इसकी location है। इसको कैसे आपको निकालना है आप ये देखिए, इसको यहाँ से अंदर के साइड ऐसे करके पुश करना है और आपको ऐसे करके निकाल देना है, ठीक है। अब ये आपकी location आपको दिख गई है, ये है आपका fuse बॉक्स। अब आप देख रहे हैं, अब इसमें आपको तमाम fuse दिख रहे हैं। ऊपर जो लिखा हुआ है दस, पाँच, पंद्रह, तीस, ये सब इनकी रेटिंग है, एम्पियर रेटिंग है, ठीक है। आपको I guess clearly दिख पा रहा होगा, ठीक है। ये सब इसकी रेटिंग है और बीच में जो ये लगती है ये relay होती है। इसको हमें कुछ नहीं छेड़ना, छेड़ना हमें बाकी किसी चीज़ को भी नहीं है। अब आप कैसे पहचान करेंगे कि ये जो हमारा fuse है ये किस चीज़, यानी कौन से पार्ट का कौन सा fuse. सपोज़ मेरा हॉर्न बजना बंद हो गया, मैं यहाँ हॉर्न दबा रहा हूँ, अभी दब रहा है, लेकिन ये हॉर्न बजना मेरा बंद हो गया, तो मैं कैसे पहचान करूँगा कि कौन सा fuse किसका है। अब यहाँ पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है, कुछ कार्स में जो हमारा, जैसे मैंने ये फ्लैप खोला है, तो इसी में खोलने के साथ ही यहाँ पर map बना हुआ होता है। जैसे आप ये देख रहे हैं, ये तमाम चीज़ें इसमें कुछ कुछ लिखी हैं। तो इसमें map नहीं बना हुआ कि कौन सा कौन सा, इसमें सीधा इन्होंने लिख दिया है रीड ओनर्स मैनुअल, मतलब आप ओनर मैनुअल देखिए तभी आपको सारी इन्फॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग मिल जाएगी। अब ओनर मैनुअल में आप ढूंढेंगे कहाँ पर लिखा है, तो मैं आपको सीधा सीधा बता देता हूँ। तो ओनर मैनुअल में 5.15 पेज है, इसका पूरा diagram बना हुआ है। 5.14 पे diagram है, 5.15 पे और 5.16 पे, दोनों पे पूरी डिटेलिंग लिखी हुई है एक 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 करके, आप वहां पर देख सकते हैं, ठीक है। और जो भी आपका पार्ट नहीं चला, सपोज हॉर्न है, हॉर्न यहाँ पर लिखा हुआ है, आपको फोटो क्लियर नहीं दिख रही होगी, हॉर्न 18 नंबर पे है। अब 18 नंबर मैं कैसे पहचान करूँ, तो ये जो map है यहाँ पर, ये यहाँ का, ये मैं देखूँगा 18 नंबर पे हमारा ये रहा 18 नंबर, यहाँ से मैं इसको गाइड करूँगा और वो देख लूँगा कि 18 नंबर पे हमारा कौन सा fuse है, जस्ट उसे ही निकालूंगा और मैं फिर उसको चेक करके रिप्लेस कर दूंगा। बहुत इजी हो जाता है कि कहीं भी हम प्रॉब्लम में फंसे, कोई पार्ट नहीं चल रहा, अगर वहाँ पर हमें एक्सेस नहीं मिल पा रहा या हमारे यहाँ से दूर है काफ़ी, जो हमारा सर्विस सेंटर है वो काफ़ी दूर है, तो वहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाता है कि हम किसी लोकल, अगर हमारे पास, देखिए इसको निकालने का भी तरीका है, इसको किसी भी मेटल के पार्ट से अंदर डाल के नहीं निकाला जाता। कोई भी आपके पास प्लास्टिक का हो, कुछ भी हो जिससे आप दो चीज़ों से ऐसे करके उसे निकाल सके ऊपर, क्योंकि प्लास्टिक के पार्ट ये बहुत छोटी-छोटी जगह है, वहाँ पर अगर आपने जो मेटल का पार्ट है वो डाला तो स्पार्क हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, हो सकता है आपकी जो आगे ECM है उसमें प्रॉब्लम हो जाए, कुछ भी शॉर्ट सर्किट होके वो फॉल्टी हो जाए। तो प्लास्टिक के पार्ट से इसे निकाला जाता है, बहुत ईजी। कहने का मेरा मतलब है बहुत ध्यान से निकालना, मेटल के पार्ट को सीधा अंदर डाल के ऐसे मत निकाल देना। इसीलिए मैंने सबसे पहले ये चीज़ कही है कि जो हमारे टर्मिनल है बैटरी का, पहले ब्लैक निकालो, फिर उसके बाद रेड निकालो, बैटरी को वहाँ से रिमूव कर दो, उसके बाद ये काम करोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसीलिए प्रिकॉशनरी वे में, क्योंकि prevention is better than cure. तो ये आपका हो गया इंटरनल। कुछ भी आपका कहीं एसी का ब्लोअर नहीं चल रहा या आपका ये कुछ नहीं चल रहा, तो सब कुछ, सब कुछ यहीं पर है। अब काम होने के बाद इसको लगाना कैसे है, इसको यहाँ से ऐसे ही करके जैसे निकाला, जिस पोजीशन में हमने करा था, निकाला था, उसी में रिवर्स इसको लगा देना है हमने। ऐसे करके ऐसे डाला और ए ऐसे इसको यहाँ से दबा दिया, बस ये लॉक हो चुका है। अब ये यहाँ का अंदर का सारा हमारा जो काम था वो मैंने आपको बता दिया। ये सब चीज़ें रखी, ये फर्स्ट एड और ये सब कुछ, इसे करा हमने बंद। अब मैं जाऊंगा अंदर, जो इंजन बे है अंडर द हुड, एक और fuse box है, वो किस काम का वो बताता हूँ। अब पहले मैं इसको हेड माउंट कर लेता हूँ अपने जो कैमरा है उसको, फिर उसके बाद दोनों हाथों से आपको दिखाऊंगा कैसे उसे एक्सेस करना है। तो अब जो हमारा सेकेंडरी fuse box है उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले अपन को खोलना है ये हुड और बाकी गाड़ियों की तरह एक्चुअली इसमें सिर्फ निकाल के और एक्सेस करने का सिस्टम नहीं है। इसमें यहाँ पर ये प्लास्टिक का स्क्रू दिया हुआ है। अब ये स्क्रू भी ऐसा है, नीचे से लॉक हो जाता है, इसको टाइट करके यहाँ से लॉक हो जाएगा। तो इसीलिए इसके लिए आपको कोई भी स्क्रू ड्राइवर जो इससे इसको लूज़ कर सके वो आपको कैरी करना है हमेशा गाड़ी में। ये चीज़ मैं बता दूँ, हमेशा किसी भी जगह पर कोई भी सेफ जगह हो आप जो बना लें उसको, वो कैरी करना है। अब इसको निकालना कैसे है, इसको निकालना है इस तरह से लूज़ करके। अब जैसे देखो एक और प्रॉब्लम, ये चीज़ सही हुई अभी हो रही है मेरे साथ। अब जैसे ये यहाँ पर मैं लूज़ कर रहा हूँ, ये लूज़ नहीं हो रहा है, ये फ्री होकर घूम रहा है, क्योंकि प्लास्टिक का है, थ्रेड उसके कट जाते हैं, पहले बीच में खुला होगा तो फिर ये हो गया होगा, अब ये हो रहा है। अब इसको कैसे आपको करना है, खोलना है, इसको नीचे से प्रेशर देना है। अब देखना, इसको नीचे से प्रेशर दे रहा हूँ मैं, ये खुलना स्टार्ट हो गया, ठीक है। ये देखो अब ये ऑलमोस्ट निकल गया, बस इसको ऐसे करके निकाल देना है। ये ऐसे वर्क करता है, ये यहाँ से टाइट करेंगे तो ये यहाँ से फैलता हुआ जाएगा और ये लॉक कर लेता है। अब इसको यहाँ से ऐसे ये करा और ये निकाल लिया, ये एक्सेस हो गया। अब देखिए जो आपको ये पता लग रहा है मेन relay, मेन relay की प्रॉब्लम है। गाड़ी स्टार्ट करते ही वहाँ पर दो ऐसे करके डैश डैश आ जा रहे हैं एरो जैसे, और बीप बीप कर रही है खाली गाड़ी, पी पी इस तरह से आवाज़ कर रही है। तो वो जो प्रॉब्लम हो रही है वो इस relay से हो रही है, ये वाली relay है। जिसको प्रॉब्लम होती है वो इसको चेंज करा लेता है, नहीं तो इसका प्राइमरी ये है कि आप यहाँ से जो ब्लैक टर्मिनल है उसको पहले रिमूव करेंगे। जो मैं बता रहा था बैटरी को डिसएंगेज करने के लिए, अंदर अगर किसी भी तरह का fuse का भी काम कर रहे हैं तो पहले इसको यहाँ से निकालें, ठीक है, और फिर इसको यहाँ से निकालें। इस जो पैटर्न है उसके तहत हम इसको रिमूव करते हैं। और ये करने के लिए भी अगर आपका ये एरर आ रहा है तो सबसे पहले, किसी भी तरह का एरर आ रहा है, सबसे पहला काम ये कर सकते हैं आप ब्लैक टर्मिनल को यहाँ से निकाल के 10 मिनट के लिए अलग कर दें और फिर उसके बाद ब्लैक टर्मिनल को लगाएं, ठीक है। वो हो गई बात एक तरफ। अब यहाँ पर ये जो है ये मेन relay है, यही प्रॉब्लम कर रही है कई जगह पर, ये चेंज हो रही है। अगर आपको ये था पोजीशन कहाँ है, कौन सी है इस पूरे इसमें ये ताम झाम जो है, तो इसमें ये वाली वो relay है। अब ये जो बाकी दिख रही हैं ये भी आप relay ही हैं ये, और ये है मेन फ्यूजेज। तो ये जो फ्यूजेज है हमारे, ये वाले फ्यूजेज हमारे मेन मेन चीज़ है, सपोज़ कंप्रेसर है और उसके बाद रेडिएटर का फ़ैन है, जो भी हाई पावर जो कंज्यूम कर रहे हैं, हाई करंट कंज्यूम कर रहे हैं, ये उनके हैं, इसी वजह से ये बड़े हैं। देखिए 80 एम्पियर, 70 एम्पियर इस तरह से दिए गए हैं। यहाँ हमारा मोस्टली कोई काम नहीं पड़ता, लेकिन अगर अंदर से कुछ नहीं हो रहा है या बाहर कुछ प्रॉब्लम हो रही है तब ये एक्सेस किया जाता है। अब इसमें एक और चीज़ है कि सपोज़ आपके पास कोई fuse नहीं है तब आप क्या करें, तो आप देखिए इसको पलट के आप देखेंगे यहाँ पर एक fuse दिया हुआ है।
अब यहाँ पर ये एक इमरजेंसी के लिए fuse दिया है। इस इमरजेंसी के fuse को हमें कब लगाना है, जब हमारा कोई भी fuse यहाँ पर उड़ चुका हो। अब एक और चीज़ देखिए, आप कोई भी, जैसे यहाँ पर सपोज 10 एम्पेयर लिखा है, अब ये फूक चुका है, तो हम यहाँ पर अगर 15 एम्पेयर का fuse है तो मैं उसको रिप्लेस कर सकता हूँ उससे, लेकिन अगर यहाँ 5 एम्पेयर का fuse है तो मैं उसे नहीं लगाऊंगा, नहीं तो ये तुरंत एक और बार फूक जाएगा और फिर किसी काम का नहीं रहेगा। तो इस तरह से ये था। अब एक और चीज़ बहुत ज़रूरी जो चीज़ है वो ये है कि आपको देखो इसमें काफ़ी ज़्यादा स्पेस है खाली, ये इस तरह से निकल भी जाता है, छेड़ा छाड़ी मत करना, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूँ ये यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्पेस है। अब जहाँ पर स्पेस है वहाँ पर भाई चूहों की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, और अगर एक बार चूहे ने इसमें घर बना लिया तो काम तमाम है, वो बैठ के आराम से यहाँ पर ये सब कुछ ख़त्म कर देगा। तो आप क्या करिए, अब यहाँ से कोई भी एक्सेस जो है वो यही है, सिर्फ यही एक्सेस है, इसके अलावा कोई भी एक्सेस नहीं है। हालांकि ये अगर हम इस तरह से बंद कर रहे हैं ये, तब यहाँ पर बहुत कम जगह बच रही है, लेकिन स्टिल, स्टिल यहाँ पर कुछ जगह बच जा रही है। तो आप इसके लिए प्रिकॉशनरी क्या कर सकते हैं, इसको निकाल के यहाँ से, हाँ, इसको ऐसे निकाल के यहाँ पर कुछ ना कुछ हार्ड चीज़ लगा सकते हैं जो इसको ऐसे करके इसके साथ दबा ले और जो स्पेस है एंट्री का वो हमारा बंद हो जाए। तो आप इसको यहाँ पर ये लगा सकते हैं कि प्रिकॉशनरी वे में वो हमारा यहाँ पर एंट्री बंद हो जाए और आगे की टेंशन ख़त्म हो जाए। ये जैसे नीचे जगह बच रही है इसको ऐसे दबाया और यहाँ पर आप कुछ भी हार्ड चीज़ लगा सकते हैं और फिर ये ऊपर को प्रेशर ना मारे वो हार्ड चीज़। तो उसके बाद यहाँ पर सीधा हमें लॉक कैसे लगाना है, लॉक हमने ये लगाया, सीधा पुश हुआ और उसके बाद हमें ये स्क्रू यहाँ से टाइट कर देना है, बस सिंपल है। तो उसके बाद ये निकलना हमारा बंद हो जाएगा। Fuse वगैरह चेंज करने के बाद अगर कोई रोड साइड भी पर्सन है तब भी आप उसे बिना बैटरी डिसएंगेज किए fuse से छेड़छाड़ करने मत दीजिए, नहीं तो फिर आपके किसी भी इलेक्ट्रिकल पार्ट में और ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। उसके बाद यहाँ से इसे कर लीजिए और इसको खोलने के लिए छोटी रेंच जो भी नंबर की इसमें लगेगी वो आप चेक कर लेना, उसे भी एक स्क्रू ड्राइवर के साथ इमरजेंसी अपने टूल किट में उसे आप कैरी करिए हमेशा। बाकी ये सारी चीज़ें मैं आपको बता ही चुका हूँ कि क्या-क्या इसमें, जो ओवरव्यू है पूरा दे चुका हूँ। अपना कूलेंट हुआ और ब्रेक फ्लूइड हुआ, इंजन ऑयल हुआ, कैसे कैसे चेक करना है वो सब कुछ बता चुका हूँ। इसके फ्लूइड की आपको कभी टेंशन नहीं लेनी बैटरी के, ये बैटरी का फ्लूइड हमेशा कंपनी ही देखती है और लो मेंटेनेंस होती है, नील मेंटेनेंस बैटरीज हैं ये। तो ये सारी ज़रूरी चीज़ें थी जो आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, चाहे वो हमारे इलेक्ट्रिकल पार्ट से रिलेटेड हो, fuse box हो, अंडर द हुड का हो या इन द कैबिन वाला जो fuse box है वो हो, उसका map मैंने आपको बता दिया। फिर से बता रहा हूँ, जो मैनुअल है आपका 5.14 ज़रूर पढ़ो उसे, और पढ़ो ही नहीं केवल, उसकी फ़ोटो खींच के अपने फ़ोन में रखो, कहीं भी इमरजेंसी में आप फंस सकते हो और वो आपको पता होना चाहिए। उसके साथ साथ क्या क्या ज़रूरी चीज़ें हैं वो आप सड़क के किनारे अगर किसी से करवा रहे हो, देखो आपकी चीज़ है, अगर कोई भी मिसहैंडलिंग से बड़ा फॉल्ट हो जाता है तो जो करने वाला है वो सॉरी बोल देगा, लेकिन आपका नुकसान हो जाएगा। इसीलिए अगर आप कोई काम करवा रहे हो तो आपको उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि किस किस तरीके से वो सही काम होता है या गलत होता है। यही मेरा मकसद था ये वीडियो बनाने का। बाकी खुद पंगे कम लो वो ज़्यादा सही है, लेकिन इमरजेंसी में जहाँ कोई हेल्प नहीं मिलती वहाँ पर इतनी आपको नॉलेज होनी चाहिए कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना। तो यही था इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब कर लेना sansCARi sumit चैनल को। जय हिंद।